दोस्तों, आप लोग का स्वागत है Gulf Idea चैनल में। अगर आप देश दुनिया की खबरों से हमेशा अपडेट रहना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। कतर की जो भी पहली अपडेट आ रही है दोस्तों, जो कतर के पब्लिक वर्क अथॉरिटी अशगल है, उसने आज अनाउंस किया है कि जो दोस्तों partial diversion Al Bidda street road है उसे चेंज कर दिया गया है। मतलब इसकी जो डायरेक्शन है उन्हें उन्हें दोस्तों इस रास्ते को बंद करके एक खलीफा स्ट्रीट एट कॉर्निश को खोल दिया गया है। इसमें दोस्तों कुछ काम चल रही है और ये लगभग नब्बे दिनों तक ये बंद रहेगी रोड। और दोस्तों ये ये जब तक प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक ये रोड को खोला नहीं जाएगा। और दोस्तों ये टेम्प्रोरी के लिए खलीफा स्ट्रीट को खोला गया है। और कतर की जो भी अगली खबर आ रही है, एक सौ सात लोगों को दोस्तों पब्लिक प्रोसिक्यूशन के लिए भेज दिया गया है। ये एक सौ सात लोग दोस्तों मास्क नहीं पहने थे और सोशल डिस्टेंसिंग का बिल्कुल ख्याल नहीं रख रहे थे। तो दोस्तों एक सौ सात लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है। जहाँ भी पब्लिक प्लेस में मास्क पहनना मैंडेटरी है, कंपलसरी है, वहाँ पे आप लोगों को मास्क पहनना कंपलसरी है। अगर वहाँ पे आप मास्क पहने दिख जाते हैं तो आप पर एक्शन लिया जाएगा और आप पर फ़ाइन भी लिया जा सकता है। और कतर की जो भी सबसे बड़ी अभी अपडेट आ रही है दोस्तों, जो दोस्तों वहाँ पे जो महामारी थी बीमारी की, इसमें दोस्तों एक हॉटलाइन नंबर बनाया गया था जो कि एक दिन में सत्रह लाख लोगों ने कॉल किया। इस सत्रह लाख लोगों ने दोस्तों जो दोस्तों वहाँ के मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ से ये जानकारी ली कि इस ये जो बीमारी है उन उनसे कैसे बचा जाए और उन्हें कैसे सेफ्टी लिया जाए। टोटल दोस्तों सत्रह लाख लोगों ने अभी तक कॉल कर चुका है इस हॉटलाइन नंबर पर। और कतर का जो भी अगली खबर आ रही है दोस्तों, वहाँ पे एक हज़ार आप पर फ़ाइन लगेगा अगर आप व्हीकल में या फिर किसी गाड़ी में या फिर किसी पर्सनल गाड़ी में आप सफ़र कर रहे हैं तो आप हो जाइए सावधान, क्योंकि दोस्तों अगर जो वहाँ के जो सरकार है, जो मिनिमम कैपेसिटी, मतलब दोस्तों जो वहाँ पे एक लॉ वहाँ पे का, कानून नियम कानून ला, लाया गया है, उससे ज़्यादा आप गाड़ी में नहीं बैठा सकते हैं, ना ही सफ़र कर सकते हैं। अगर आप वहाँ पे पकड़े जाते हो दोस्तों आप पर एक हज़ार कतरी रियाल का फ़ाइन लगेगा, जुर्माना लगेगा। और इसी तरह दोस्तों आप रोज़ गल्फ़ के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें।